स्टूडेंट्स हम लोग पढ़ रहे थे चैप्टर टू rational नंबर जिसका मैं एक्सरसाइज 2.6 स्टार्ट कर दी थी। एक्सरसाइज 2.6 का question number one to six complete हो गया था। आज हम लोग को seven eight nine ten and eleven देखना है, ठीक है? तो क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं। मैं सिक्स तक बता दी हूँ, जो भी नहीं देखे हो उस वीडियो को, उसको पहले देख लो, तभी आप लोग को आगे समझ में आएगा, ठीक है? तो देखते हैं हम लोग question number seven. By what number should minus six upon eleven be multiplied to get minus three thirty two upon eleven. जैसे ये वाला था, the product of two number is sixteen upon three, दो नंबर था जिसका प्रोडक्ट सिक्सटीन अपॉन थ्री है, मतलब एक नंबर बता दिया है, है ना, सिक्सटीन अपॉन थ्री है दो नंबर को मल्टीप्लाई करने पे प्रोडक्ट, और उसका एक नंबर बता दिया माइनस फोर अपॉन थ्री है। सेकंड नंबर हम लोग लेट करते थे, मानते थे कि let the second number be x, same वही चीज है यहाँ भी। By by what number should be minus six upon eleven, मतलब माइनस सिक्स अपॉन इलेवन में ऐसा कौन सा नंबर मल्टीप्लाई करे तो हम लोग को क्या मिल जाए minus thirty two upon eleven, यानी कि minus thirty two upon eleven get number है, यानी कि इक्वल के इधर वाला नंबर है। तो क्वेश्चन के हिसाब से यही है, let the number be x, और बोल रहा था क्वेश्चन कि माइनस सिक्स अपॉन इलेवन में ऐसा कौन सा नंबर मल्टीप्लाई करे, तो हम लोग को नहीं पता है, तो हम लोग एक्स मान लिए कि हम लोग को क्या मिल जाए get thirty two upon eleven, ठीक है। एक्स निकालना है, एक्स को यहीं छोड़ दिए, माइनस थर्टी टू भी देखो एक्स भी अपने प्लेस में है, माइनस थर्टी टू भी इक्वल के इधर अपने प्लेस में है, बस माइनस सिक्स अपॉन इलेवन को इधर ट्रांसफर करना है, तो बीच में मल्टीप्लाई का साइन है तो इक्वल के इधर जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, क्योंकि हम लोग बीच का मल्टीप्लाई को चेंज कर रहे हैं, माइनस इसलिए चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो मल्टीप्लाई का अपोजिट डिवाइड होता है। मैं पहले, अगर आप लोग 2.6 का पहला वीडियो नहीं देखे हो तो पहले देख लो, ठीक है। तो मल्टीप्लाई का डिवाइड हो गया और यहाँ लिख लिया माइनस सिक्स अपॉन इलेवन। अब देखो मल्टी डिवाइड को हम लोग जब मल्टीप्लाई में चेंज करते हैं तो मैं बताई हूँ आप लोगों को प्रीवियस वीडियो में, पहले वाला जो वीडियो आ चुका है उसमें 2.6 का जो फर्स्ट वीडियो है उसमें बता चुकी हूँ कि अगर डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करते हैं तो उसके लेफ्ट साइड वाला रेसिप्रोकल होता है। रेसिप्रोकल मतलब 11 ऊपर चले जाएगा और माइनस सिक्स जो डिनोमिनेटर है वो न्यूमरेटर बन जाएगा और जो न्यूमरेटर है वो डिनोमिनेटर बन जाएगा। तो माइनस सिक्स अपॉन इलेवन क्या हो गया, इलेवन अपॉन माइनस सिक्स। अब इसको मल्टीप्लाई है बीच में तो हम लोग ऊपर नीचे डिवाइड भी कर सकते हैं और क्रॉस में डिवाइड भी कर सकते हैं, या फिर सीधा सीधा मल्टीप्लाई करके डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग यहाँ दिख रहा था माइनस और माइनस दोनों में है, कैंसिल कर दिए, इलेवन वन जा इलेवन, इलेवन वन जा इलेवन कर सकते हैं, और यहाँ थर्टी टू अपॉन सिक्स बचा, उसको मैं साइड में लिख दी हूँ, चाहे तो यहीं भी कर सकते थे लेकिन आप लोगों को समझाने के लिए मैं लिखी हूँ thirty two upon six side में। अब इसको टू से डिवाइड कर सकते थे, टू थ्री जा सिक्स, टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, सिक्सटीन अपॉन थ्री। अब सिक्सटीन अपॉन थ्री तो सेम टेबल में नहीं आता है, सिक्सटीन टू के टेबल में आता है, फोर के टेबल में आता है, लेकिन थ्री नहीं आता है, इसलिए सिक्सटीन अपॉन थ्री एक्स का वैल्यू आ गया। तो एक्स नंबर जो हमारा सेकंड नंबर है जिसको हम लोग माइनस सिक्स अपॉन इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो कौन सा नंबर है, सिक्सटीन अपॉन थ्री है। सेम वैसे ही क्वेश्चन नंबर एट है, वही क्वेश्चन है, देखो एट नंबर भी सेम वही क्वेश्चन है। By what number should thirteen upon eleven, जैसे इसमें बोला माइनस सिक्स अपॉन इलेवन में क्या मल्टीप्लाई करें तो एक्स मल्टीप्लाई किए थे, वैसे ही थर्टीन अपॉन इलेवन में एक्स मल्टीप्लाई करेंगे तो हम लोग को इक्वल क्या मिलना चाहिए? Minus twenty six upon thirty three. Same वही नंबर है। क्वेश्चन क्या बोला? फिर मान लिया हम लोग let the number be x. अब क्वेश्चन बोल रहा है कि thirteen according to the question, ये एटी क्यू मतलब होता है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन. तो थर्टीन अपॉन इलेवन में ऐसा क्या मल्टीप्लाई करें? तो एक्स मल्टीप्लाई करें तो हम लोग को क्या मिल जाएगा? Minus two upon twenty six upon thirty three. तो एक्स निकालना है इसलिए एक्स अपने प्लेस में ही है, इक्वल भी अपने प्लेस में ही है, minus twenty six upon thirty three भी अपने प्लेस में ही है। बस थर्टी थर्टीन अपॉन इलेवन को ट्रांसफर किए हैं इक्वल के लेफ्ट हैंड साइड, तो मल्टीप्लाई का अपोजिट डिवाइड होता है इसलिए डिवाइड लगा दिया और थर्टीन अपॉन इलेवन इधर ही आ गया। ठीक है, जैसे यहाँ किए थे सेम टू सेम वही चीज है। अब डिवाइड को हम लोग मल्टीप्लाई में चेंज करते हैं, जब डिवाइड को मल्टीप्लाई में तो उसका लेफ्ट साइड वाला नंबर रेसिप्रोकल हो जाता है, मतलब डिनोमिनेटर न्यूमरेटर बन जाता है और न्यूमरेटर डिनोमिनेटर। तो इलेवन ऊपर चले गया और थर्टीन नीचे आ गया। अब हम देखो यहाँ पर हम लोग साफ साफ लिख देती हूँ, minus twenty six upon thirty three multiply eleven upon thirty three, reciprocal हो गया। अब हम लोग इसको सीधा सीधा या तो मल्टीप्लाई कर लेते फिर डिवाइड करते तो उससे लंबा हो जाता, तो हम लोग ऐसे कर सकते हैं थर्टीन वन जा थर्टीन, थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स, इलेवन वन जा इलेवन, इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, क्रॉस में डिवाइड किए हैं तो क्या है answer minus two upon three. ठीक है, सेम वैसे ही क्वेश्चन नंबर नाइन है, सेम टू सेम है, कुछ भी डिफरेंस नहीं है। By what number should minus ninety one upon five be multiply to get thirteen, मतलब कि minus minus ninety one upon five में ऐसा कौन सा नंबर मल्टीप्लाई करे, जैसे इसमें मल्टीप्लाई किए एक्स का, इसमें मल्टीप्लाई किए एक्स का, इस, इसमें भी मल्टीप्लाई करेंगे एक्स का और गेट मतलब इक्वल थर्टीन आना चाहिए। सेम वही है, देखो according to the question minus ninety one upon five में let the number be x सब में लिखना है, फिर उसमें एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो अब देखो एक्स अपने प्लेस में, एक्स निकालना है तो एक्स अपने प्लेस में ही रहेगा, थर्टीन भी अपने प्लेस में ही रहेगा। मल्टीप्लाई को इक्वल किधर भेज रहे हैं तो डिवाइड हो जाता है, मल्टीप्लाई का अपोजिट डिवाइड, प्लस का अपोजिट माइनस, माइनस का अपोजिट प्लस और डिवाइड का अपोजिट मल्टीप्लाई। तो यहाँ मल्टीप्लाई था उसका अपोजिट डिवाइड, और minus ninety one upon five इधर आ गया। अब डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करते हैं तो रेसिप्रोकल होता है लेफ्ट साइड वाला नंबर, तो फाइव ऊपर चले गया और माइनस नाइन्टी वन नीचे आ गया। अब इसको क्रॉस में फिर देखो, इसको मैं ये बोल रही हूँ जैसे thirteen upon five upon minus ninety one है, इसको हम लोग ऐसे डिवाइड थर्टीन फाइव जा ऐसे करते और उसके बाद इसको भी डिवाइड कर सकते थे, लेकिन हम लोग डायरेक्ट जब हम लोग को क्रॉस में डिवाइड हो रहा है तो कर सकते हैं थर्टीन वन जा थर्टीन, थर्टीन सेवन जा नाइन्टी वन, तो और फाइव और सेवन सेम टेबल में नहीं आता है इसलिए फाइव अपॉन माइनस सेवन इसका आंसर हो गया। ठीक है, अब सेम वैसे ही क्वेश्चन नंबर टेन है, इसको हम लोग को सॉल्व करना है, सिंप्लीफाई करना है। क्वेश्चन नंबर टेन का फर्स्ट नंबर देख लेते हैं, फर्स्ट नंबर ये वाला है। ठीक है, तो देखो थर्टीन अपॉन ये क्वेश्चन है, इसको सिर्फ सॉल्व करना है हम लोग को। ठीक है, तो हम लोग पढ़े हैं बॉडमास, बॉडमास में हम लोग का सबसे पहला काम क्या रहता है, ब्रैकेट सॉल्व करना। तो सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, दोनों ब्रैकेट। तो ब्रैकेट सॉल्व करने के लिए हम लोग देखिए बीच में माइनस का साइन है तो फिफ्टीन और फाइव का एलसीएम लेंगे तो फिफ्टीन आएगा। अब मैं बता चुकी हूँ आप लोगों को एक्सरसाइज चैप्टर एक्सरसाइज में आप लोगों को जो जिसमें एक्सरसाइज टू पॉइंट टू है उसमें बता चुकी हूँ मैं।
देखो, इसमें हम लोग फिफ्टीन और फाइव का एलसीएम लिया, अब डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से डिवाइड करते हैं तो फिफ्टीन को फिफ्टीन से डिवाइड करेंगे तो वन आएगा, उस वन को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करते हैं तो थर्टीन वन जा थर्टीन आया। फिर से जैसे इधर के वैसे इस साइड भी तो फिफ्टीन को फिफ्टी फाइव को फिफ्टीन से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, थ्री आएगा, उसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर से तो नाइन आएगा। अब सेम वही प्रोसीजर इस साइड भी होगा, यहाँ बस प्लस है तो फिफ्टीन को फिफ्टीन से डिवाइड करेंगे तो वन आएगा, उसको थर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे, जैसे इसमें फिफ्टीन को फिफ्टीन से डिवाइड किया वन आया, उसको थर्टीन से मल्टीप्लाई किया, वैसे यहाँ भी फिफ्टीन को फिफ्टीन से डिवाइड किया वन आया, उसको थर्टीन से मल्टीप्लाई किया, थर्टीन मतलब न्यूमरेटर से, ये न्यूमरेटर है डिनोमिनेटर है। फिर से वही जैसे इसमें फाइव को फाइव से डिवाइड किए थे वैसे इसमें भी फाइव को फिफ्टीन से डिवाइड किए तो क्या आया थ्री, और उसको न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई किए तो नाइन आया, ठीक है, थ्री थ्री जा नाइन। अब देखो थर्टीन माइनस नाइन किया फोर आया और फिफ्टीन का फिफ्टीन डिवाइड का divide, thirteen plus nine twenty two और फिफ्टीन का फिफ्टीन। अब डिवाइड को फिर से मल्टीप्लाई में चेंज कर देंगे तो रेसिप्रोकल हो जाएगा। जैसे इसको मैं एक बार और आप लोगों को ये वाला को साफ साफ लिख के दिखाती हूँ, फोर अपॉन फिफ्टीन डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज किए तो फिफ्टीन ऊपर चले गया और ट्वेंटी टू नीचे। अब हम लोग इसको क्रॉस में डिवाइड कर सकते हैं ना, तो लंबा चौड़ा क्यों करेंगे मल्टीप्लाई करने का, तो फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन और टू टू जा फोर, टू वन जा टू, टू टू जा फोर हुआ और टू वन जा टू, टू वन जा टू हुआ, तो क्या ऊपर में टू वन जा टू है और नीचे में इलेवन वन जा इलेवन। अब तो ये टू टू के टेबल में ही आता है और इलेवन इलेवन के टेबल में ही आता है, यानी कि इसका आंसर हो गया टू अपॉन इलेवन। सेम वैसे ही है क्वेश्चन नंबर टेन का टू नंबर ये वाला, देखो इसमें भी सेम ब्रैकेट सॉल्व करेंगे तो ब्रैकेट सॉल्व करने के लिए बीच में मल्टीप्लाई का साइन है, तो हम लोग चाहते हैं तो यहीं भी क्रॉस में डिवाइड कर सकते थे, लेकिन मैं आप लोगों को ये वाला बता रही हूँ सेकंड मेथड। सीधा सीधा मल्टीप्लाई कर सकते हैं तो थ्री फाइव जा माइनस फिफ्टीन, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, फिर डिवाइड का डिवाइड, फिर से वही ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, माइनस था तो माइनस रहने दिए, ट्वेल्व को फोर्टी नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो five triple eight, sorry double eight है ना। अब देखो minus fifteen upon sixty three divide को मल्टीप्लाई में चेंज किया तो fifty five hundred fifty eight ऊपर चले गया, माइनस सिक्सटी नीचे आ गया। अब हम लोग माइनस ऊपर भी था माइनस नीचे भी था, कैंसिल कर दिए, और फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी होता है तो कैंसिल हो गया, फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, ठीक है। और ये वाला हमारा फोर और फिफ्टी एट डिवाइड हो सकता है ना, फोर वन जा फोर, फिर फोर वन जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, यहाँ टू बचा, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, तो यहाँ क्या बचा one hundred forty seven and यहाँ पास हमारा इसको हम लोग सिक्सटी थ्री को किससे डिवाइड कर सकते हैं सेवन से, तो सेवन नाइन जा सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री और सेवन को इससे डिवाइड किया तो ट्वेंटी वन आया है ना। अब फिर इसको हम लोग नाइन को थ्री से डिवाइड कर दिए, थ्री थ्री जा नाइन और ये, और डायरेक्ट आप लोग अगर ये तो इसका आंसर हमारा क्या आया सेवन अपॉन थ्री। और एक मेथड अगर यही मैं बता देती हूँ आप लोगों को, तो यहाँ भी आप लोग डायरेक्ट सॉल्व कर सकते थे। ये तो एक मेथड हो गया। अब दूसरा मेथड क्रॉस में जैसे डिवाइड मल्टीप्लाई रहता है तो डिवाइड कर सकते हैं, ऊपर नीचे क्रॉस में डिवाइड कर सकते हैं और ऊपर नीचे। तो हम लोग देख रहे हैं क्रॉस में डिवाइड हो रहा है, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, ऐसे डिवाइड हो रहा है। वैसे इधर भी डिवाइड हो रहा है, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, तो यहाँ क्या बचा माइनस फाइव अपॉन नीचे में थ्री। तो देखो माइनस फाइव अपन नीचे में क्या बचा है? सेवन और थ्री और मल्टीप्लाई है तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। फिर डिवाइड का साइन है, डिवाइड का साइन। ऊपर में क्या बचा है? यहाँ पास ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व कर चुके हैं तो यहाँ कुछ भी नहीं है तो वन है ना। माइनस फाइव वन जा माइनस फाइव और नीचे में क्या बचा है? फोर्टी नाइन। ये शॉर्ट मेथड है। तो देखो minus five upon twenty one divide को मल्टीप्लाई में चेंज किया, फोर्टी नाइन ऊपर चले गया, माइनस फाइव नीचे आ गया, माइनस से माइनस कैंसिल, फाइव वन जा फाइव। अब forty nine upon twenty one किसके टेबल में आता है? सेवन के टेबल में आता है। सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन। तो हमारा आंसर सेवन अपॉन थ्री इससे भी आया, इस मेथड से भी और इस मेथड से भी जब हम लोग मल्टीप्लाई किए तो भी सेवन अपॉन थ्री आया और डायरेक्ट मल्टीप्लाई क्रॉस में डिवाइड कर दिए। अगर बीच में मल्टीप्लाई है तभी क्रॉस में डिवाइड हो सकता है और ऊपर नीचे, अगर बीच में प्लस माइनस होगा तो एलसीएम लेना पड़ेगा, ठीक है। तो हमारा इससे भी सेवन अपॉन थ्री आया और इस मेथड से भी सेवन अपॉन थ्री आया, ठीक है। अब देख लेते हैं true and false. The reciprocal of zero upon two, zero upon two का रेसिप्रोकल क्या होगा? टू अपॉन जीरो, ट्रू होगा, है ना। The reciprocal of one is minus one, one का रेसिप्रोकल तो वन ही होगा, साइन चेंज थोड़ी होता है, तो फॉल्स हो जाएगा। If m into n is equal to one, अगर एम और एम एन को मल्टीप्लाई करते हैं तो वन आता है, तो m and n are reciprocal of each other, हाँ होगा। अगर एम और एन को मल्टीप्लाई किए तो वन आया, तो वन को हम लोग, अगर हम लोग एन को वन बना देते हैं, दोनों ही वन वन है, तो दोनों का रेसिप्रोकल भी वन ही आएगा, यानी कि true. The reciprocal of positive rational number is negative. देखो अगर हम लोग पॉजिटिव rational नंबर ले लिए, मान लो ले लिए थ्री अपॉन सेवन, तो इसका रेसिप्रोकल क्या होगा? सेवन अपॉन थ्री, साइन तो चेंज नहीं होता है, यानी कि फॉल्स, नेगेटिव नहीं। पॉजिटिव rational नंबर का रेसिप्रोकल पॉजिटिव ही आएगा, नेगेटिव rational नंबर का रेसिप्रोकल नेगेटिव ही आएगा। तो देखो the reciprocal of negative rational number is negative, तो ये तो सही बोल रहा है, नेगेटिव का नेगेटिव ही आएगा, तो ट्रू। पॉजिटिव का नेगेटिव नहीं आएगा, पॉजिटिव का पॉजिटिव ही आएगा, इसीलिए ये फॉल्स हुआ। Zero is the reciprocal of itself, क्या जीरो रेसिप्रोकल होगा? नहीं होगा, जीरो का तो जीरो ही रेसिप्रोकल होगा, है ना। तो zero is the reciprocal of itself, हाँ तो ट्रू भी लिख सकते हैं, वैसे जीरो का रेसिप्रोकल नहीं कर सकते हम लोग, है ना, तो false. Minus one is the reciprocal of itself, हाँ माइनस वन का रेसिप्रोकल भी माइनस वन ही होगा, पॉजिटिव नेगेटिव नंबर का नेगेटिव ही होता है, यानी कि ये भी ट्रू, ठीक है। तो मैं एक्सरसाइज 2.6 का दो वीडियो बनाई थी, एक था इससे पहले वाला वीडियो वन से सिक्स तक बताई हूँ, जिसका नाम है, उसका आप लोग हेडिंग में देख सकते हो रेसिप्रोकल लिखा होगा, एक्सरसाइज 2.6 रेसिप्रोकल उसका नाम है हेडिंग में, है ना, जो थंबनेल रहता है उसमें। और जो आज मैं बताई हूँ वो सेवन टू इलेवन बताई हूँ, ठीक है। तो इन दोनों वीडियो को देख लो ताकि आप लोगों का ये कंप्लीट हो जाए। अब नेक्स्ट डे देखेंगे हम लोग चैप्टर थ्री फ्रैक्शंस, ठीक है।